हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, coronavirus के नए वेरिएंट OMICRON की वजह से भारत सरकार ने 28 नवंबर को ट्रेवल को लेकर एक नई गाइडलाइन जारी की है, एक नई एडवाइजरी जारी की है, जिसके बाद एक दिसंबर से ही एयरपोर्ट पर काफ़ी भीड़ देखी जा रही है। खास तौर पर पीसीआर टेस्ट के रिजल्ट को लेकर लोगों को काफ़ी इंतजार करना पड़ रहा है, काफ़ी लंबी लाइनें लग रही हैं। अभी चार दिन पहले ही दिल्ली एयरपोर्ट की एक तस्वीर बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी, जो आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें बताया गया कि किस तरीके से दिल्ली एयरपोर्ट पर लोगों को अपने पीसीआर टेस्ट के रिजल्ट के लिए इंतजार करना पड़ रहा है। काफ़ी अव्यवस्था है, काफ़ी अफरा तफरी है। जिसके बाद कल भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने दिल्ली एयरपोर्ट का दौरा किया है और वहां पर तमाम तर व्यवस्थाओं का जायजा लिया है। जो पीसीआर टेस्ट के सेंटर हैं उसको भी उन्होंने देखा है। तो कल भारत के स्वास्थ्य मंत्री ने दिल्ली एयरपोर्ट का दौरा किया है और वहां पर तमाम व्यवस्थाओं का जायजा लिया है, क्योंकि अभी चार दिन पहले ही दिल्ली एयरपोर्ट की एक तस्वीर बहुत ज्यादा वायरल हो गई थी, जिसमें बताया गया था कि दिल्ली एयरपोर्ट पर किस तरीके से अव्यवस्था है, कोरोना के नियमों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और लोगों को पीसीआर टेस्ट के रिजल्ट के लिए काफी देर तक इंतजार करना पड़ रहा है। तो उसके बाद ये भारत के स्वास्थ्य मंत्री जो है मनसुख मांडविया, उन्होंने दिल्ली एयरपोर्ट का दौरा किया है। दिल्ली एयरपोर्ट की तरफ से एक बार फिर साफ कहा गया है कि जो रिस्क वाले कंट्री हैं, यानी जिन देशों को भारत सरकार ने जोखिम वाले श्रेणी में रखा है, वहां से आने वाले यात्रियों का ही दिल्ली एयरपोर्ट पर पीसीआर टेस्ट किया जा रहा है। बाकी किसी देश से आने वाले यात्रियों का दिल्ली एयरपोर्ट पर पीसीआर टेस्ट नहीं किया जा रहा है। भारत सरकार ने जिन देशों को जोखिम वाले श्रेणी में रखा है उनमें UK, Brazil, Botswana, Mauritius, Zimbabwe, Hong Kong, South Africa, Bangladesh, China, New Zealand, Singapore और इसराइल, इन देशों से आने वाले यात्रियों का दिल्ली एयरपोर्ट पर पीसीआर टेस्ट किया जा रहा है। बगैर पीसीआर टेस्ट के वो एयरपोर्ट से एग्जिट नहीं हो सकते हैं या कनेक्टिंग फ्लाइट नहीं ले सकते हैं। अगर किसी और देश से आप इंडिया में ट्रेवल कर रहे हैं तो आपको बहत्तर घंटे के अंदर का पीसीआर टेस्ट का निगेटिव रिपोर्ट अपने साथ रखना होगा। जिस देश से आप ट्रेवल कर रहे हैं वहीं पर आपको कराना होगा। इंडिया में दिल्ली एयरपोर्ट पर आपका पीसीआर टेस्ट नहीं होगा, ये दिल्ली एयरपोर्ट की तरफ से साफ कहा गया है। इसके अलावा दिल्ली एयरपोर्ट की तरफ से एक और अपडेट दी गई है कि जो भी डोमेस्टिक यात्री हैं, यानी जो घरेलू पैसेंजर हैं, उन्हें पीसीआर टेस्ट रिपोर्ट अपने साथ रखने की जरूरत नहीं है। अगर वो फुली वैक्सीनेटेड हैं तो विदाउट पीसीआर टेस्ट के वो दिल्ली में आ सकते हैं, दिल्ली एयरपोर्ट पर आ सकते हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, उन्हें पीसीआर टेस्ट कराने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये दिल्ली एयरपोर्ट की तरफ से दोस्तों अपडेट है। अगली अपडेट दोस्तों भारत के केंद्र शासित प्रदेश पांडिचेरी को लेकर है। तो पांडिचेरी की गवर्नमेंट ने कोरोना की वैक्सीन लगवाना अनिवार्य कर दिया है। पांडिचेरी पब्लिक हेल्थ एक्ट 1973 के तहत अगर अब आप वैक्सीन नहीं लगवाते हैं तो आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। तो पांडिचेरी भारत का पहला राज्य बन गया है जहां पर टीकाकरण को अनिवार्य कर दिया है और अगर आप टीका नहीं लगवाते हैं, कोरोना की वैक्सीन नहीं लगवाते हैं तो आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अगली अपडेट दोस्तों फ्लाइट के टिकट के दाम को लेकर है। तो OMICRON की वजह से एक बार फिर फ्लाइट के टिकट के दाम बहुत बढ़ गए हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग जल्दी ट्रेवल करना चाहते हैं। जिन लोगों ने आगे की डेट में टिकट अपनी निकलवाई हुई है वो लोग अपने टिकट के डेट को चेंज करना चाहते हैं और जल्द से जल्द निकलना चाहते हैं, जिसकी वजह से फ्लाइट के टिकट के दाम बहुत बढ़ चुके हैं। अगर आप यूएसए के लिए या यूके के लिए या कनाडा के लिए ट्रेवल करना चाहते हैं तो आपको टिकट मिलना बहुत मुश्किल होगा। अगर टिकट मिलेंगे भी तो बहुत ऊंचे दाम पर मिलेंगे। अगले 15 दिनों तक टिकट की भारी डिमांड चल रही है, जिसकी वजह से फ्लाइट के टिकट के दाम बहुत बढ़ चुके हैं। अगर मैं लखनऊ कतर की बात करूं दोस्तों तो अभी एक हफ्ते पहले लखनऊ और कतर की फ्लाइट का दाम 13 से चौदह हजार के दरमियान था, जो अब की पहुंच चुका है पच्चीस हजार के आसपास। ठीक इसी तरीके से ओमान के फ्लाइट के टिकट भी बहुत महंगे हो चुके हैं, वो भी तीस हजार के आसपास पहुंच चुका है, जो कि बीस हजार के आसपास आ चुका था। इसके अलावा दुबई फ्लाइट के टिकट भी महंगे हैं, सऊदी का भी काफी महंगा चल रहा है टिकट, वो तो आपको पता ही है। इसके अलावा भी और सेक्टर के टिकट काफी महंगे हो चुके हैं OMICRON की वजह से। तो बहरहाल दोस्तों ये आ, आपके लिए कुछ अपडेट थी, कुछ जानकारी थी। आगे जैसे जो भी कोई जानकारी आएगी फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।